हेलो फ्रेंड्स MP3 stitching channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बत्तीस साइज प्रिंसेस कट ब्लाउज की स्टिचिंग करना सीखेंगे। अगर आपने इसकी कटिंग की वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। मेरी वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है अपने चैनल पे। तो हम चलिए इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले जो है बेल्ट को जॉइंट करेंगे। तो बेल्ट का हमको बीच सेंटर खोलना है दोनों वाले पार्ट को, और बेल्ट को इस तरीके से हमको उल्टा रखना है और सिलाई को लगा लेनी है। तो एक्स्ट्रा पार्ट को हम कट करके निकाल देंगे। तो हम इसी तरीके से दूसरे वाले बेल्ट को भी कंप्लीट कर लेंगे। तो देखो मैंने दूसरा वाला भी तैयार कर लिया है। अब हम पीछे वाले पार्ट को तैयार करेंगे। पीछे वाले पार्ट को हमको सीधा रखना है और इस तरीके से अस्तर वाले पार्ट को हमको रख लेना है और दो पॉइंट जितनी हमको सिलाई लगानी है। और एक्स्ट्रा पार्ट को कट करके गले में जो है छोटे-छोटे कट लगा देंगे। और गले को इस तरीके से पलट लेंगे और ऊपर से हमको अस्तर वाले पार्ट के ऊपर से हमको पट सिलाई लगानी है। और ऊपर से एक सिलाई और लगाएंगे हम फिनिशिंग की। अब हम चारों तरफ से इसके सिलाई लगा लेंगे। और एक्स्ट्रा पार्ट को कट करके निकाल देंगे।
तो अब हम इसमें बैक पार्ट की प्लीट्स लगाएँगे। तो इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करके साइड में बीच में कट लगाना है और साइड से भी इस तरीके से दोनों को मोड़ते हुए आपको कट लगा लेने हैं दोनों तरफ। और प्लीट्स की लंबाई रख रही हूँ मैं साढ़े चार इंच, आप चाहो तो चार इंच भी रख सकते हो, ये अपनी मर्ज़ी से आप कितनी भी रख सकते हो। और इस तरीके से इसको फोल्ड करके थपथपा लेंगे तो दूसरा वाले भी निशान आ जाएगा हमारी दूसरी तरफ। और नीचे से आपको हाफ इंच जितना लेते हुए ऊपर की साइड में कम करते हुए आपको प्लीट्स लगानी है। दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से लगा लेंगे। अब हम गले में एक सिलाई और लगा देंगे। तो हमारा ये वाला पार्ट कंप्लीट है। अब हम आगे वाले पार्ट को कंप्लीट करेंगे। तो इसके दोनों के भी सेंटर खोल लेना है हमको। तो हमको सीधा रखना है ये दोनों पार्ट। अस्तर वाले पार्ट को इस तरीके से अच्छे से रख लेना है आपको। और ऊपर से दो पॉइंट जितनी सिलाई लगानी है इसमें गले में। और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और गले में जो है कट लगा लेंगे हम। और ऊपर से मोड़ते हुए हमको सिलाई लगानी है। ऊपर से फिर फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे एक। और साइड से हम जॉइंट कर लेंगे चारों तरफ से। और साइड से हमको एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल लेना है। तो हम इसी तरीके से दूसरे वाले पार्ट को भी कंप्लीट कर लेंगे। पहले हम गले में एक सिलाई और लगा देंगे। तो दूसरे वाले पार्ट को भी कंप्लीट कर लेंगे हम। तो देखो मैंने दूसरे वाले पार्ट को भी कंप्लीट कर लिया है। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है, जो मैंने ये लगाए थे प्रिंसेस कट का शेप दिया था, इसको घेरा कर लेना है आपको और ऊपर से थपथपा लेना है। तो ये निशान हमारा दूसरी तरफ भी आ जाएगा।
और इस तरीके से मिला लेना है। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि किस तरीके से आपको princess cut blouse बनाना है। तो पहले हमको इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है और हाफ हाफ इंच दोनों तरफ से ले लेंगे हम, जैसे हम बेल्ट ब्लाउज में लेते हैं इसी तरीके से हमको हाफ हाफ इंच दोनों तरफ से लेना है। और ऊपर से सिलाई दो पॉइंट जितनी लेते हुए नीचे से हमको इस तरीके से घुमा लेना है इस तरीके से। और जो हमने हाफ इंच जितना लिया था उसकी तरफ तो ये हमारी नोक निकल गई है, अच्छे से शेप आ गया हमारा। तो हम डबल सिलाई लगा देंगे इसमें। तो देखो हमारा शेप कितना सुंदर आया है। अब हम यहाँ से इस तरीके से लाइन को खींचेंगे बीच सेंटर में से डेढ़ इंच की गैप देते हुए और हाँ दो पॉइंट जितनी आपको सिलाई चला लेनी है। ये वाली आपको प्लीट्स सिर्फ दो पॉइंट जितनी ही लगानी है, ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना है इसमें आपको। तो इसी तरीके से हम दूसरा वाला पार्ट भी कंप्लीट कर लेंगे। तो देखो हमारा ये वाला पार्ट भी कंप्लीट है। अब हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो आपको बेल्ट को इस तरीके से लगाना है जैसे कि मैं लगा रही हूँ। तो हम इसी तरीके से दूसरे वाले बेल्ट को भी रेडी कर लेंगे। तो हमारा बेल्ट दोनों कंप्लीट है। हमारा बेल्ट साइड में से बच रहा था तो हमने उसको कट कर दिया है और सिलाई लगा ली है। देखो इस तरीके से। तो दूसरा वाला भी इसी तरीके से कट करके जो है सिलाई लगा लेंगे हम। अब हम इसमें हुकाई की पट्टी लगाएंगे। तो मैंने हुकाई की पट्टी रेडी कर रखी है। ये हमारी जो है हाई वाली पट्टी है। तो सबसे पहले हम इसमें हाई की पट्टी लगाएंगे। ऊपर से आपको थोड़ा बढ़ाते हुए इस तरीके से लेना है और पलट देना है आपको, हाफ इंच जितना पलटना है। और यहाँ से आपको मोड़ देना है इस तरीके से। और फिर हम मशीन को घुमा लेंगे और सिलाई को इस तरफ निकाल देंगे। और हमको इस तरीके से ऊपर से जो है सिलाई लगानी है, आपको नीचे से नहीं लगानी है। आप हाई की पट्टी इसी तरीके से बनाना, आपकी बहुत जल्दी भी लग जाएगी और आसानी से रहेगी लगने में और फिनिशिंग से लगेगी आपकी। और एक सिलाई और लगा लेंगे हम और नीचे से पट्टी को कट कर देंगे जो एक शाप बच रही हो उसको। अब हम हुक की पट्टी लगाएंगे। तो हुक की पट्टी की चौड़ाई मैंने ली है ढाई इंच, आप चाहो तो तीन इंच भी ले सकते हो।
और इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए हमको सिलाई लगानी है। और पट्टी को पलट देंगे हम सामने की तरफ। पहले हमको सिलाई लगानी है इसके ऊपर एक, और हमको पहले मोड़ के इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है और इस तरीके से हमको मोड़ देना है पट्टी को। अब इसको बराबर से मिलाते हुए नीचे की तरफ से थोड़ा छाट देना अगर अपना कपड़ा बढ़ रहा हो तो। अब इसमें हम शोल्डर जॉइंट करेंगे, तो दोनों तरफ से हमको शोल्डर जॉइंट कर लेना है। अब हम इसमें आस्तीन जॉइंट करेंगे। हमको आस्तीन का कपड़ा खींचना नहीं है, तो हम इसी तरीके से दूसरी वाली आस्तीन को भी जॉइंट कर लेंगे। तो हमारी दोनों आस्तीन रेडी है। अब इसमें साइड से सिलाई लगा लेंगे। और बाहर की साइड में जो कपड़ा एक्स्ट्रा वो उसको कट कर देंगे इस तरीके से। और दूसरी वाली साइड में भी इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे हम। और एक्स्ट्रा कपड़े को इसी तरीके से निकाल लेना है आपको। और अब हम नीचे की साइड में जो है पट्टी लगाएंगे। तो पट्टी की चौड़ाई मैंने ली है डेढ़ इंच की। अब हमको पट्टी को मोड़ना है और पहले हमको सी इसके ऊपर अस्तर वाली पट्टी के ऊपर हमको सिलाई लगानी है। और पट्टी को पलट देंगे हम। तो देखो मैंने पट्टी को पलट दिया है। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे।
तो दूसरी वाली साइड में भी लगा देंगे हम फिटिंग की सिलाई। तो देखो हमारा ब्लाउज रेडी है। तो फ्रेंड्स, आज का अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो आपको इसी तरीके से जो है प्रिंसेस कट ब्लाउज की स्टिचिंग करना है।